हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर Uma Shree, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। क्या आपको भी कटोरियों में तेल इकट्ठा करने का शौक़ है? तो सावधान हो जाइए। गरम तेल मंगल और शनि ग्रह को रिप्रेजेंट करता है। दाना मेथी और हल्दी का तेल बहुत ही गुणकारी होता है। कपूर का तेल भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और बादाम का तेल भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। जैतून का तेल भी बहुत ही गुणकारी होता है। कलौंजी का तेल भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और कलौंजी के तेल भी शनि के पात्र में डालना उपयोगी होता है। लोहे के पात्र में तेल का छाया पात्र दान करना बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। विशेषकर शनि प्रताड़ित कर रहा हो उन्हें। अजवाइन की तेल की मसाज बहुत ही गुणकारी है और जैतून के तेल की मसाज भी बहुत ही बेनिफिशियल है। सरसों के तेल की मसाज करना बहुत ही उपयुक्त रहता है। धूप में बैठें और मसाज करें, बहुत फ़ायदा होगा। लेकिन आपकी तासीर ठंडी है या गर्म, ये अवश्य जांच लें। बादाम का रोगन सिर में मलने से दिमाग के कष्ट मिटते हैं और मस्तिष्क में तरावट आती है। यह है तिल का तेल और ये बहुत ही गुणकारी है। तिल के तेल की मसाज करनी चाहिए। हल्दी और अजवाइन युक्त ऑयल येलो कलर का होता है और ये मसाज करने के लिए उपयुक्त है। यह बृहस्पति का प्रतीक है। तो मैं डॉक्टर Uma Shree आपसे विदा लेती हूँ और फिर हाजिर होंगी नई वीडियो के साथ में। थैंक्स।